जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? यह बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आप लोग को बताएंगे कि मकर संक्रांति के दिन आपको क्या दान करना चाहिए, क्या दान नहीं करना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, किस चीज़ के दान से शुभ फल की प्राप्ति होगी तथा किन चीज़ों के दान से आपको अशुभ फल की प्राप्ति होगी। भूल कर भी आप उन चीज़ों का दान ना करें मकर संक्रांति के दिन, और ज़रूर करें इन चीज़ों का दान। इससे जुड़ी हम संपूर्ण जानकारी देंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके मेरे इस वीडियो को शेयर करेंगे। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो के माध्यम से आपको मकर संक्रांति पर छः वस्तुओं के दान के बारे में बताएंगे कि अगर आप इन छह वस्तुओं का दान कर सकते हैं तो आपको धनवान बनने से कोई नहीं रोक सकता है। तो चलिए जानते हैं वो कौन सी छह वस्तुएं हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि मान्यता है कि मकर संक्रांति पर किया गया दान आपको फल के रूप में सौ गुना वापस होकर प्राप्त होता है। इसलिए दान पुण्य के इस शुभ अवसर को गंवाए बिना अपनी क्षमता के अनुसार हम सभी को कुछ न कुछ दान जरूर करना चाहिए। तो सबसे पहले आपको क्या दान करना है, तो तिल का दान करना है। मकर संक्रांति को तिल संक्रांति भी कहा जाता है और इस दिन तिल के दान का खास महत्व माना गया है। मकर संक्रांति पर तिल के दान के साथ ही भगवान विष्णु, सूर्य और शनि देव की तिल से पूजा की जाती है। इसके साथ ही ब्राह्मणों को तिल से बनी चीज़ों का दान करना बहुत ही शुभ माना जाता है। इस दिन तिल का दान करने से शनि दोष भी दूर होता है। दूसरी चीज़ है कंबल का दान। मकर संक्रांति के अवसर पर कंबल का दान करना भी बेहद शुभ माना जाता है। इस दिन किसी गरीब या ज़रूरतमंद या किसी आश्रम में कंबल का दान जरूर करना चाहिए। ऐसा करने से आप राहु के अशुभ प्रभाव से दूर रह सकते हैं। तीसरी चीज़ है गुड़ का दान। ज्योतिष में गुड़ को गुरु की प्रिय वस्तु माना गया है। आपको बता दें कि वर्ष 2021 में मकर संक्रांति गुरुवार के दिन पड़ रही है और इस वजह से गुड़ का दान करने का महत्व और भी बढ़ जाता है। गुड़ का दान करने के साथ ही इस दिन कुछ मात्रा में गुड़ हम सभी को खाना भी चाहिए। ऐसा करने से शनि, गुरु और सूर्य तीनों के दोष दूर होते हैं। मकर संक्रांति पर तिल और गुड़ के लड्डू या फिर गुड़ और मुरमुरे के लड्डू दान आप कर सकते हैं। चौथी चीज़ है खिचड़ी का दान। मकर संक्रांति को प्रमुख तौर पर खिचड़ी का पर्व माना जाता है और इस दिन खिचड़ी का दान करने का विशेष महत्व भी माना गया है। इस दिन चावल और उड़द की काली दाल का दान खिचड़ी के रूप में किया जाता है। उड़द का संबंध शनिदेव से माना गया और इसका दान करने से शनि दोष दूर होते हैं। वस्त्र का दान। मकर संक्रांति पर वस्त्रों का दान भी महादान माना गया है। इस दिन किसी गरीब और ज़रूरतमंद को एक जोड़ी वस्त्र का दान अवश्य करें। आपको ध्यान रखना है कि पुराने वस्त्रों का दान आपको नहीं करना है। इस्तेमाल किए हुए वस्त्र का दान आपको भूल कर भी नहीं करना है और कटे फटे हुए वस्त्र का भी दान आपको नहीं करना है।
अगली चीज़ है घी का दान। ज्योतिष में घी को भी सूर्य और गुरु से जोड़कर देखा जाता है। इस बार मकर संक्रांति भी गुरुवार के होने से घी के दान का महत्व और भी बढ़ जाता है। मकर संक्रांति पर शुद्ध घी का दान करने से आपको कैरियर में लाभ के साथ ही सभी प्रकार की भौतिक सुविधाएँ प्राप्त होगी। तो ये मैंने छः प्रकार के दान बताए जो कि आपको मकर संक्रांति के दिन करना है। अब चलिए जानते हैं वो कौन सी ऐसी वस्तुओं का दान जो है आपको मकर संक्रांति के दिन भूल कर भी नहीं करना चाहिए। आपको बता दें कि प्लास्टिक की वस्तुएँ मकर संक्रांति के दिन बिल्कुल भी दान नहीं करनी चाहिए। अगर आप तेल का दान कर रहे हैं तो इस्तेमाल किया हुआ तेल का दान भूल कर भी ना करें। साथ ही मकर संक्रांति के दिन आपको स्टील की वस्तुओं का दान भी करने से बचना चाहिए। यदि आप मकर संक्रांति के दिन अपने कुल के पुरोहित या किसी ब्राह्मण को वस्त्र दान में देते हैं तो आपको उनको नए वस्त्र ही दान में देने चाहिए। और यदि आप पुराने वस्त्रों या रखे हुए वस्त्रों का दान करते हैं तो इससे आपका सूर्य और गुरु दोनों कमज़ोर होता है, जिसकी वजह से आपको कई प्रकार की परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। मकर संक्रांति के दिन झाड़ू का दान बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि झाड़ू को माँ लक्ष्मी का प्रतीक माना जाता है और अगर आप झाड़ू का दान करते हैं तो माँ लक्ष्मी आपसे नाराज़ हो जाएँगी, जिसकी वजह से आपकी सात पीढ़ियों को दरिद्रता का सामना करना पड़ सकता है। इस दिन आपको दान के रूप में किसी को भी जूते का दान बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। यदि आप ऐसा करते हैं तो आपको भगवान शनि के क्रोध का सामना करना पड़ सकता है। तो दोस्तों, ये मैंने आपको बताया कि मकर संक्रांति के दिन आपको क्या दान करना चाहिए, क्या दान नहीं करना चाहिए। तो आशा ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि आज की जानकारी आपको बहुत बहुत पसंद आई होगी। जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks.